Hello everyone, welcome to Study Shortcuts. Here easy. So जैसे कि आपको पता है हम क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रांजैक्शंस पढ़ रहे थे, तो ट्रांजैक्शन में हमने पहले एक समझा था एक एग्जांपल के थ्रू कि transaction affecting only one main element, चाहे वो एसेट्स हों, लाइबिलिटीज़ हों या कैपिटल हो। अब या फिर उसके बाद सेकंड टाइप क्या आ जाती है, टू मेन एलिमेंट्स को इफेक्ट करते हो या फिर all the three main elements को इफेक्ट करते हो। अब इनको हम Business के फॉर्म में कैसे कैसे इसकी ट्रांजेक्शन्स होती हैं एक Business में और उसको कैसे रिकॉर्ड किया जाता है, तो उनको एक एक करके सबकी समझेंगे एग्जाम्पल्स के थ्रू। एसेट्स कितनी ऐसी ट्रांजेक्शन्स हो सकती हैं कि उससे जिसमें सिर्फ एसेट्स इफेक्ट हों, कितनी ऐसी ट्रांजेक्शन्स हो सकती हैं जिसमें सिर्फ लाइबिलिटीज़ इफेक्ट हों, सिर्फ कैपिटल इफेक्ट हो या एसेट और लाइबिलिटी इफेक्ट हो। तो सबके एग्जांपल्स के थ्रू हम इसको बहुत अच्छे से समझने वाले हैं, बहुत एलोबरेट करके समझने वाले हैं ये कंसेप्ट। तो आइए हम एक एक करके जो एग्जांपल है उससे समझने वाले हैं और इससे क्या होगा कि आपका कंसेप्ट बहुत अच्छे से पूरा क्लियर होने वाला है और आपके माइंड में कोई भी डाउट इसके बाद नहीं रहने वाला है। आप ध्यान से सुनिएगा इन्हीं सभी ट्रांजेक्शन्स को। अगर आपने एक बार में अच्छे से समझ लिया ना ये ट्रांजेक्शन्स, उसके बाद आपको कहीं और पढ़ने की या कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो एग्जाम्पल्स हैं ये सफिशिएंट है अपने आप में आपको कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझने के लिए और पक्का करने के लिए, क्योंकि इससे बाहर कुछ नहीं है। तो प्लीज़ आप इन्हीं एग्जाम्पल्स को बहुत अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा और नोट भी करिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप हर एक ट्रांजेक्शन को सुनने और समझने के बाद प्लीज़ उसको नोट भी करें ताकि आपको याद रहे कि मैंने किस चीज़ का ट्रीटमेंट किधर किया था और कैसे किया था, क्या प्लस किया था, क्या माइनस किया था। तो अब हम एग्जाम्पल करके इन सभी ट्रांजेक्शन के इफेक्ट को समझने वाले हैं। सो लेट्स स्टार्ट. चलिए शुरू करते हैं हमारी फर्स्ट एग्जाम्पल के साथ, जो कि इफेक्टिंग ओनली एसेट्स के रिलेटेड हमारी फर्स्ट एग्जाम्पल है, that is purchase of fixed asset for cash. जी देखिए, हम वो ट्रांजेक्शन करने वाले हैं। पहले ट्रांजेक्शन को पढ़िए कि वो क्या कहता है। Purchase of fixed assets for cash, यानी कि हमारे Business ने Business ने क्या किया, फिक्स्ड एसेट एसेट जो है वो परचेज किया, किसके बदले, कैश के बदले। ठीक है, एक Business है, फॉर एग्जांपल मिस्टर ए का एक कोई Business है, Business का नाम है एबीसी रख लेते हैं हम अपने Business का नाम। तो एबीसी कंपनी है जो एक, उसने क्या किया, फिक्स्ड एसेट परचेज किया कैश के बदले। फिक्स्ड एसेट्स तो आपको पता है कौन से होते हैं, नॉन करंट एसेट्स, जिसमें एक बार पैसा लगाया जाए और उसका जो है इजीली उसको कन्वर्ट ना किया जा सके कैश में, और उसमें पैसा क्या हो जाता है, फिक्स हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल मशीनरी, तो एक बार हमने मशीनरीज खरीद ली तो ऐसा तो है नहीं हम रोज़ रोज़ उसको बेचने जाएंगे, तो वो मशीनरी हमारी फिक्स्ड एसेट हो जाती है। अब Business ने क्या किया, एक कैश के बदले। तो जब भी आप एक ट्रांजेक्शन आपके सामने आती है, सबसे पहले आपका क्या काम है उस ट्रांजेक्शन में ये देखने का कि उसमें दो चीज़ें कौन सी हैं, कि कौन सी क्योंकि जो वैल्यू है उसमें इफेक्ट पड़ रहा है। देखिए, एक तो फिक्स्ड एसेट्स हैं वो आ रहे हैं Business में, यानी कि वो इंक्रीज हो रहे हैं, तो यहाँ पे एक आ गए फिक्स्ड एसेट। दूसरा क्या है, उसके बदले कैश जा रहा है Business से, तो दूसरा एलिमेंट क्या हो जाता है हमारा, कैश।
एक हो गया फिक्स्ड एसेट, दूसरा हो गया कैश। तो जहाँ फिक्स्ड एसेट आ रहा है वहीं कैश क्या है हमारा जा रहा है। अब ये देखिए कि ये दोनों एलिमेंट है कैसे, मतलब ये एसेट है, कैपिटल है या लायबिलिटी है। अब फिक्स्ड एसेट तो आपको पता ही है नॉन करंट एसेट है, और कैश क्या है हमारा, करंट एसेट है, क्योंकि कैश लिक्विड है तो करंट एसेट हो गया हमारा। तो ये दोनों क्या हैं, एसेट्स हैं, यानी कि एसेट के बदले एसेट आ रहा है। और हमने पढ़, एग्जाम्पल में देखा था पिछली वीडियो के कि जो एसेट के बदले एसेट आए वो कौन सी ट्रांजेक्शन होती हैं जो सिर्फ एसेट साइड को इफेक्ट करती हैं, और उससे क्या होता है हमारी Accounting Equation बैलेंस रहनी चाहिए, क्योंकि सेम अमाउंट से ही होनी चाहिए। ये जो एक्सचेंज है सेम अमाउंट से होगा अगर, तो क्या होगा हमारा जो Accounting Equation है वो बैलेंस्ड रहेगा। देखिए इसमें क्या है, as a result of the transaction asset in the form of fixed asset increases, क्योंकि फिक्स्ड एसेट Business में आ रहा है, and at the same time asset in the form of cash decreases. तो कैश के फॉर्म में हमारे Business में जो करंट एसेट था वो क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। So the equation will be, अब हमारी इक्वेशन कैसी होगी इसको मैं एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। देखिए हमारे पास एसेट है एक साइड पे, एक साइड पे है कैपिटल प्लस लायबिलिटी, और एसेट में हमारे पास कौन सी दो चीज़ें हैं, एक तो फिक्स्ड एसेट है और एक कैश है, ठीक है। तो हमारे पास सपोज हमारे पास पहले से Business में एक लाख रुपीज़ के हमारे पास फिक्स्ड एसेट थे, एक लाख रुपए की हमारे पास मशीनरी थी, तो एक लाख रुपया हमारे Business में एज अ कैश पड़ा था, ठीक है। एक लाख रुपए की मशीनरी थी हमारे Business में, एक लाख रुपये था रुपीज़ का क्या था, कैश था। और इधर कैपिटल कितनी थी, एक लाख रुपीज़ की कैपिटल थी और एक लाख की लायबिलिटी थी हमारे Business में। तो ये हम Business की जो एक करंट सिचुएशन मैंने आपको बता दी कि Business में देखो टोटल एसेट कितने हो गए, वन लाख और वन लाख कितने हो गए, टू लाख। इसी तरह कैपिटल लायबिलिटी को प्लस करके कितना हो गया हमारा, टू लाख, यानी कि इक्वेशन क्या है, बैलेंस्ड है। अब हम अपनी ट्रांजेक्शन का इफेक्ट डालते हैं। तो हमारी ट्रांजेक्शन क्या कहती है कि हमने fifty thousand rupees, suppose fifty thousand rupees की हमने फिक्स्ड एसेट और परचेज कर ली, यानी कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की हमने मशीनरी जो है वो और ज़्यादा और ले ली, उसके बदले क्या किया हमने फिफ्टी थाउजेंड का जो कैश है वो पे कर दिया। तो यहाँ पर जो हमारे फिक्स्ड एसेट थे फिफ्टी थाउजेंड से प्लस हो जाएंगे क्योंकि इंक्रीज हो गया है, और वहीं जो कैश है हमारा फिफ्टी थाउजेंड से वो माइनस हो जाएगा। तो ये प्लस कितना आ गया, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब हमारे फिक्स्ड एसेट के हो गए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड के, लेकिन वहीं जो कैश है वो रिड्यूस हो गया, फिफ्टी थाउजेंड का रह गया, ठीक है। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड के हमारे फिक्स्ड एसेट हो गए, लेकिन कैश फिफ्टी थाउजेंड का रह गया। क्या इधर कुछ इफेक्ट पड़ा, कोई कैपिटल इंक्रीज डिक्रीज हुई, क्या लायबिलिटी इंक्रीज डिक्रीज हुई? नहीं, कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि हमने तो कैश साथ में ही पे कर दिया था। तो ये तो वन लाख और वन लाख ही रहेंगे। तो यानी कि इधर का अगर हम टोटल देखें तो कितना हुआ, one lakh fifty thousand plus fifty thousand कितना हो गया, टू लाख। इसी तरह यहाँ पे one lakh plus one lakh कितना हुआ, टू लाख, यानी कि two lakh is equal to two lakh. हमारी इक्वेशन जो है वो बैलेंस्ड है। क्यों बैलेंस रही, क्योंकि सेम अमाउंट से एसेट आया था और उसी सेम अमाउंट से एसेट जो है चला गया, इसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ा टोटल में, ओवरऑल में।
फ़र्क पड़ा तो सिर्फ इतना पड़ा कि फिफ्टी थाउजेंड के एसेट्स, फिक्स्ड एसेट्स आए थे, फिफ्टी थाउजेंड से करंट एसेट चले गए, तो फिक्स्ड एसेट्स बढ़ गए, करंट एसेट्स रिड्यूस हो गए, लेकिन ओवरऑल एसेट्स जो हैं वो उतने के ही रहे टू लाख रुपीज़ के। इस तरह हमारी Accounting Equation बैलेंस हुई और हमने इस ट्रांजेक्शन का इफेक्ट देखा कि ये हम कैसे डालते हैं। तो आपको पहली एग्जांपल अच्छे से समझ में आई होगी कि क्या थी। हमने सिर्फ एसेट्स को इफेक्ट करने वाली एग्जांपल देखी थी कि सिर्फ एसेट्स कैसे इफेक्ट होते हैं, जिसमें सिर्फ एक तरह के एसेट आते हैं और एक तरह के एसेट जो हैं वो चले जाते हैं। तो ये तो बहुत सिंपल एग्जांपल थी, ऐसी और सिंपल और इंटरेस्टिंग एग्जांपल्स हम देखने वाले हैं आगे। तो ये जो एग्जांपल थी ना, अभी मैंने पूरी पूरी, आ, पूरा लिखा है इसमें हर एक चीज़ के कैसे कैसे ट्रांजेक्शन होगी, कैसे उसका इफेक्ट होगा, तो पूरा उसका जितनी चीज़ें लिखने की बनती थी वो मैंने लिखी हैं इसमें, ताकि आपको फर्स्ट एग्जांपल है अच्छे से समझ में आई कैसे होता है क्या होता है, वो सभी ट्रांजेक्शन का इफेक्ट समझ में आई। नेक्स्ट क्या करेंगे हम, सीधा जो है उसका न्यूमेरिकल व्यू है, न्यूमेरिकल जो उसका करना है सिर्फ वही देखेंगे, न्यूमेरिकल इफेक्ट देखेंगे, ये थ्योरेटिकल इफेक्ट जो है उसको बार बार हम नोट नहीं करेंगे। ये वो आपको एक बार में समझ आ गया कि उसको कैसे लिखना होता है। ठीक है। तो सबसे पहले आपका ट्रांजैक्शन में क्या काम है, आप ट्रांजैक्शन देखो, उसमें देखो कौन सी दो चीज़ें हैं, वो दो चीज़ों का आप एलिमेंट देखो कि कौन से कौन से, ठीक है, उसके हिसाब से उसका इफेक्ट डालो और लास्ट में देखो कि हमारी Accounting Equation क्या होनी चाहिए, बैलेंस्ड होनी चाहिए। तो ये थी हमारी फर्स्ट एग्जाम्पल। तो प्लीज़ आप इसको नोट भी करो साथ में, अभी नोट करो, आपको समझ में आ गई तो अभी आप इसको नोट करो ताकि आपको याद रहे कि किस चीज़ का ट्रीटमेंट कैसे करना होता है। अब हम इसके आगे देखते हैं हमारी सेकेंड एग्जाम्पल। तो हमारी सेकेंड एग्जाम्पल है purchase of goods for six thousand. ठीक है, तो पहले हमने क्या किया था, फिक्स्ड एसेट जो है हमने परचेज किया। अब हम क्या परचेज कर रहे हैं, गुड्स परचेज कर रहे हैं। तो फिक्स्ड एसेट और गुड्स में तो आपको डिफरेंस पता है, तो मैंने इस पर वीडियो बनाई हुई है, तो प्लीज़ आप जाके पहले वो चेक करें। देखो हमें क्या है, फिक्स्ड एसेट और गुड्स, फिक्स्ड एसेट्स वो होते हैं जिसको हम Business में यूज़ करने के लिए लेकर आते हैं, खुद के यूज़ करने के लिए, ना कि सेल करने के लिए। लेकिन गुड्स वो चीज़ें होती हैं जिसको हम बाय करते हैं, सेल करते हैं, दोबारा रीसेल करने के लिए लेकर आते हैं, वो चीज़ें जिसमें हमारा Business क्या है, डील कर रहा है। तो अभी क्या है, हम गुड्स लेकर आए हैं, परचेज करे हैं हमने कैश बेसिस पर कितना, सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड के गुड्स लेकर आए हैं। तो अभी जो ये ऊपर का जो है, सबसे पहले ये देखना कि कौन से एलिमेंट्स हैं और फिर ये लिखना, ये आप साथ साथ में आप सेकंड एग्जांपल में करके देखो कि आपसे सही से हो रहा है या नहीं, आपने सही से एलिमेंट्स को पहचाना, उसको आपने, अ, जो एलिमेंट की क्लासिफिकेशन है वो सही से की है या नहीं की है, तो साथ साथ में करके देखो और फिर इसके साथ मैच करना। ठीक है, देखते हैं एग्जाम्पल। परचेज ऑफ गुड्स, देखो गुड्स क्या है, स्टॉक है। ठीक है, स्टॉक और गुड्स वो चीज़ें जो हमारे Business में बेचने के लिए, तो स्टॉक और जो है वो कौन सा एसेट है हमारा, आप बताओ एक बार सोचो, फिर देखते हैं आपका जो आंसर है वो मैच कर रहा है सही आंसर से या नहीं। बताओ एक बार कि स्टॉक जो है वो कौन सा एसेट है।
जी हाँ, स्टॉक जो है वो हमारा करंट एसेट है। बिल्कुल आपने सबने सही बोला होगा, जो गुड्स है, स्टॉक है, वो क्या है, हमारा करंट एसेट है। करंट क्यों है? देखो स्टॉक को हम इजीली सेल कर सकते हैं क्योंकि हमारा Business ही इसमें है, ठीक है, हम उसको सेल करने के लिए तो रखा हुआ है। तो जब हम उसको ईजिली सेल कर सकते हैं और ईजिली उससे कैश कन्वर्ट कर सकते हैं और with in a with in a year, ठीक है ना, विद इन अ ट्वेल्व मंथ्स हम उसको उसमें डीलिंग करते हैं, तो वो क्या होता है, हमारा करंट एसेट होता है। और दूसरा क्या है इसमें, कैश, ठीक है। दो चीज़ें क्या थी, गुड्स आ रहा था, कैश जा रहा था, तो गुड्स और कैश दो चीज़ें हो गई। अब कैश कौन सा एसेट है, सोचो कैश कौन सा एसेट है। मैंने फर्स्ट एग्जांपल में भी आपको बताया था कौन सा एसेट है, कैश करंट एसेट है, क्योंकि ये तो खुद ही लिक्विड एसेट है, तो कैश क्या हो गया, करंट एसेट। तो अभी क्या हो रहा है, that means current asset आ रहा है और करंट एसेट ही जा रहा है, यानी कि इस एग्जाम्पल में भी क्या हो रहा है, एसेट एलिमेंट जो है सिर्फ वही इफेक्ट होगा क्योंकि एसेट के बदले एसेट आ रहा है। और कितने का, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। तो फिर वही एग्जाम्पल को कंटिन्यू करते हुए हम समझते हैं, हमारे पास एसेट्स हैं कौन से, स्टॉक और कैश, और इधर कैपिटल और लाइबिलिटी। अब स्टॉक कितना हमारे पास पहले से वन लाख रुपीज़ का था, कैश भी हमारे पास वन लाख रुपीज़ का था, तो टोटल एसेट्स कितने के हो गए, टू लाख रुपीज़ के। इसी तरह कैपिटल हमारी वन लाख रुपीज़ की, लाइबिलिटी भी वन लाख रुपीज़ की, तो टोटल हमारी ये जो लाइबिलिटी साइड हो गई वो कितनी की हो गई, टू लाख रुपीज़ की। अब हम अपने ट्रांजेक्शन का इफेक्ट डालते हैं, तो हमने कहा, कहा क्या कहा कि हम जो स्टॉक है वो परचेज करके लेकर आ रहे हैं, खरीद के लेकर आ रहे हैं, कितने का, सिक्सटी थाउजेंड। तो स्टॉक क्या हो गया हमारा, प्लस हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ से, लेकिन उसके बदले कैश क्या हमने पे कर दिया, पैसा गया हमारे Business से, तो सिक्सटी थाउजेंड क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे कैश से, ठीक है। तो ओवरऑल हमारा स्टॉक जो है वो कितने का हो जाएगा अब, one lakh sixty thousand rupees. कितने का, one lakh sixty thousand rupees, ये इसमें प्लस हो गए। लेकिन क्या हो गया, रिड्यूस हो गया, कम हो गया। अब सिक्सटी थाउजेंड माइनस कर दिया तो कितना बचा, फोर्टी थाउजेंड ठीक है। स्टॉक हो गया वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, बढ़ गया, लेकिन जो कैश है वो क्या हो गया, रिड्यूस हो गया, फोर्टी थाउजेंड का रह गया। लेकिन ओवरऑल एसेट देखिए क्या हुआ, क्या ओवरऑल एसेट में जो प्लस किया अगर one lakh sixty thousand plus forty thousand कितना हो गया, टू लाख रुपीज़। तो क्या ओवरऑल एसेट्स में कोई डिफरेंस आया? पहले भी टू लाख रुपीज़ के थे, वन लाख प्लस वन, अभी भी टू लाख के हैं, ठीक है ना। तो एसेट्स तो मतलब कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, एसेट में चेंज नहीं हुई, ओवरऑल वैल्यूज़ की चेंज नहीं हुई, ठीक है। सिर्फ यहाँ पे फ़र्क पड़ा, स्टॉक इंक्रीज हो गया, रिड्यूस हो गया, लेकिन ओवरऑल एसेट्स हैं जो वो टू लाख रुपीज़ के ही रहे। तो ये वो ट्रांजैक्शन हैं जिसमें सिर्फ एलिमेंट एसेट इफेक्ट हुआ, लेकिन वैल्यू क्या है वो सेम रहेगी। यहाँ पे भी टू लाख रुपीज़ की, क्योंकि कैपिटल ना तो आई ना गई, ना लाइबिलिटी बढ़ी ना घटी, तो इसमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो यहाँ की जो कैपिटल और लाइबिलिटी कितनी है, टू लाख रुपीज़, और यहाँ पे भी टू लाख रुपीज़, यानी कि जो हमारी Accounting Equation है वो भी बैलेंस्ड है। क्लियर, हमारी Accounting Equation जो है अभी भी बैलेंस्ड है, two lakh rupees is equal to two lakh rupees. तो ये थी हमारी सेकेंड ट्रांजेक्शन। तो इन दोनों को अभी ट्रांजेक्शन आप अपनी नोटबुक पे हेडिंग लिखकर वो ट्रांजेक्शन या इसके रिलेटेड कुछ और एग्जांपल्स बनाकर आप खुद बनाकर देखिए कि आपसे वो ट्रांजेक्शन उसका जो Accounting Equation का इफेक्ट है क्या वो खुद से कर पा रहे हैं। इससे क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। क्लियर, चलिए अब हम देखते हैं अपनी नेक्स्ट एग्जाम्पल। अब हम देखते हैं अपनी थर्ड एग्जाम्पल।
Sale assets at par for cash. अभी तक हमने जो एग्जांपल दो की वो क्या थी, परचेज करने की, Business में कुछ लेके आने की जिसके बदले Business कुछ दे भी रहा था। अब हम क्या कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, हमारे फिक्स्ड एसेट्स को हम सेल कर रहे हैं। अब आप कहोगे आपने तो कहा था फिक्स्ड एसेट्स हम सेल करते ही नहीं हैं, हम तो उसको यूज़ करने के लिए लेकर आते हैं। देखो बिल्कुल हम उसको यूज़ करने के लिए ही लेकर आते हैं, लेकिन इसका मतलब हम उसको ऐसा नहीं करते कि आज लिया और कल ही हम उसको सेल करने के लिए चले गए, उसमें हम डीलिंग नहीं करते। सेल करने के लिए नहीं लेकर आए थे हम उस, उसको अपने Business में यूज़ करने के लिए लेकर आए थे, लेकिन कुछ सालों बाद कुछ उसके उसकी वैल्यू कम होने की वजह से, उसमें कुछ खराबी हो जाने की वजह से या न्यू टेक्नोलॉजी आ जाने की वजह से अगर हम अपनी मशीनरी को, अपने फिक्स्ड एसेट्स को रिप्लेस करना चाहते हो, उसके बदले कोई नया फिक्स्ड एसेट, अच्छा फिक्स्ड एसेट लेके आना चाहते हो, तब तो हम उसको सेल कर सकते हैं ना। अब जो नया लेके आएँगे उसको भी हम इसी पर्पज़ से लेकर आएँगे कि उसको यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इसको सेल इसलिए नहीं करना चाहते कि इससे हमें कुछ प्रॉफिट कमाना है या इसी में हम अपना Business करते हैं, सिर्फ इसको रिप्लेस करने के लिए, इसको बदलने के लिए जो है वो हम तब हम अपना जो एसेट है फिक्स्ड एसेट वो सेल करते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई मशीनरी थी जिसको हमने पाँच साल यूज़ किया, अब अब उसके बदले हमें नई मशीनरी अपने Business में लेके आनी है जो ज़्यादा आउटपुट देती है, ज़्यादा चीज़ें बनाती हैं, तो हमें इस फिक्स्ड एसेट को, इस मशीनरी को सेल करना चाहते हैं। तो हमने इसको सेल किया At पार। अब इसमें एक वर्ड है At पार। At पार का मतलब होता है जितने की कोई चीज़ आई हो उसमें उसको उतने की ही बेच देना, यानी कि उसमें no profit no no loss, कोई उसमें ज़्यादा नहीं कुछ कम नहीं, ना उसको हमने प्रॉफिट पे बेचा ना लॉस पे, जितने की फिक्स्ड एसेट हमने परचेज़ की थी उतने की फिक्स्ड एसेट हमने सेल कर दी। फॉर कैश, फॉर कैश का मतलब है कि हमें उसे उसी वक्त पैसे मिल गए। अगर फॉर कैश ना लिखा तो that means हमने पर किया है, लेकिन यहाँ पर लिखा है फॉर कैश, that means उसके बदले कैश आया है। तो अब इस ट्रांजेक्शन में मुझे पढ़कर फटाफट से ये बताओ कि कौन सी दो चीज़ें इसमें इस ट्रांजेक्शन में इन्वॉल्व है, कौन सी दो चीज़ें हम सबसे पहले इसमें देखेंगे। सोचो इसमें जल्दी से सेक्शन में कमेंट करके बताते रहना कि जो फिक्स्ड एसेट्स हैं और कैश हैं कि इन से <laughs> मैंने बोल ही दिया एक्चुअली फिक्स्ड एसेट और कैश ये दो एलिमेंट्स हैं वो क्या हैं इसमें इन्वॉल्व हैं। तो सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट्स और कैश। अब फिक्स्ड एसेट कौन से एसेट हैं, करंट है, नॉन करंट है, कौन से हैं? डेफिनेटली नॉन करंट है। और कैश क्या है हमारा, करंट एसेट है, ठीक है। तो नॉन करंट और करंट एसेट यानी कि फिर से ये हमारी वही ट्रांजैक्शन है जिसमें सिर्फ एलिमेंट जो है एसेट वही इफेक्ट होने वाला है। एक तरह का एसेट जा रहा है तो एक तरह का एसेट आ रहा है। अब इसके रिलेटेड एग्जांपल देख लेते हैं। Ram sells a machinery of rupees sixty thousand for rupees sixty thousand, यानी कि राम पास एक मशीनरी थी जिसकी वैल्यू कितनी थी, सिक्सटी थाउजेंड थी, उसने कितने पे सेल कर दी उसको, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ पर ही सेल कर दी। यानी कि सिक्सटी थाउजेंड की जो मशीनरी थी उसने सिक्सटी थाउजेंड पर सेल की, तो यानी कि At पार हो गया ना, नो प्रॉफिट नो लॉस। अब asset is equal to capital plus liability, ये तो हमने अपनी Accounting Equation लिख ली। फिर हमने देखा एसेट में हमारे पास क्या क्या है, एक तो हमारे पास मशीनरी है, एक हमारे पास कैश है।
कैश लिख लिया। अब मशीनरी कितने की है, वही एग्जांपल लाख लाख वाली वन लाख रुपीज़ हमारी मशीनरी, वन लाख रुपीज़ हमारी कैश, वन लाख रुपीज़ हमारी कैपिटल, वन लाख रुपीज़ हमारी लायबिलिटी। तो two lakh asset, two lakh liability side, equation हमारी बैलेंस्ड है। अब हम डालते हैं इस वाली ट्रांजेक्शन का इफेक्ट। हम क्या कर रहे हैं, सिक्सटी थाउजेंड की मशीनरी सेल कर रहे हैं, उसके बदले सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ Business में आ रहा है। तो सिक्सटी थाउजेंड की सेल कर दी, वन लाख की टोटल मशीनरी थी उसमें से सिक्सटी थाउजेंड की सेल कर दी। सिक्सटी थाउजेंड की सेल करने का मतलब ऐसा होता है कि मान लो हमारी मशीनरी जो थी उसके कुछ पार्ट्स होते हैं, ठीक है, जो टोटल में कितने थे, वन लाख थे, लेकिन हम सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ के पार्ट्स ही उसमें से सेल कर रहे हैं, हम सभी पार्ट्स सेल नहीं कर रहे। या हो सकता है हमारे पास कई मशीनरी हो, ठीक है, फॉर एग्जांपल हमारे पास दो चार मशीनरीज हो, ठीक है, उसमें से हम चार मशीनरी में से सिर्फ तीन मशीनरी सेल कर रहे हैं या दो मशीनरी सेल कर रहे हैं और उनकी वैल्यू सिक्सटी थाउजेंड है, तो इस तरह से उनमें से हमने सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ की वैल्यू की जो मशीनरी है वो हमने सेल कर दी। अब जब हमने सेल कर दी तो हमारी मशीनरी कम हो गई हमारे Business से, तो कितने की रह गई, one lakh minus sixty thousand, कितने रुपीज़ की मशीनरी रह गई, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ की मशीनरी। और Business में कैश कितना आ गया, वन लाख तो पहले से था, अब सिक्सटी थाउजेंड कैश और आ गया, तो टोटल कितना हो गया, one lakh sixty thousand rupees हमारे Business में कैश जो है वो बढ़ गया। मशीनरी कम हो गई, कैश बढ़ गया। कैपिटल में कुछ फ़र्क हुआ? नो। लायबिलिटी में कुछ इंक्रीज डिक्रीज? नो, क्योंकि हमने तो कैश बेसिस पे कर लिया था। तो अब टोटल मशीनरी हमारी फोर्टी थाउजेंड की रह चुकी है और कैश हमारा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड से बढ़ गया है। तो अब टोटल देखें इसमें कितना होगा, one lakh sixty thousand plus forty thousand कितना हो गया, टू लाख रुपीज़। और यहाँ पर कैपिटल कितनी है, वन लाख और वन लाख ये भी है two lakh rupees. That means अभी भी हमारी जो Accounting Equation है वो क्या है, बैलेंस्ड है, कि बैलेंस्ड होनी ही चाहिए थी। पहले one lakh plus one lakh था, अब forty thousand plus one lakh six, लेकिन ओवरऑल जो एसेट्स हैं वो टू लाख रुपीज़ के ही हैं जो इसके इक्वल हैं। तो इस तरह से हम अपनी इस ट्रांजैक्शन का इफेक्ट डालने के बाद Accounting Equation को बैलेंस कर चुके हैं। आपको भी यही देखना है कि हर एक ट्रांजैक्शन के बाद जो Accounting Equation है वो हर हाल में आपकी बैलेंस होनी चाहिए। क्लियर। लेकिन उसको करने के लिए आपको सबसे पहले क्या देखना है, ये देखना है कि ट्रांजैक्शन में कौन सी दो चीज़ें इन्वॉल्व हैं, वो कौन से एलिमेंट से रिलेट करती हैं और उनके इफेक्ट डालने के बाद Accounting Equation बैलेंस्ड होनी चाहिए। क्लियर। तो अभी ये तीन एग्जाम्पल्स हो चुकी हैं, मैं बार बार साथ में करते जाइए, नोटबुक पर नोट करते जाइए और इसके रिलेटेड एग्जांपल्स खुद से बनाकर इसको सॉल्व करते जाइए, जिससे आपकी प्रैक्टिस होने वाली है। अगर आप खुद से एग्जांपल्स और नई नई एग्जांपल्स बना के इसी के रिलेटेड आप करने वाले हैं, फॉर एग्जांपल आप मशीनरी के लेकर कर लीजिए, आप फर्नीचर की लेकर कर लीजिए, आप लैंड एंड बिल्डिंग की लेकर कर सकते हैं, प्लांट एंड इक्विपमेंट की लेकर कर सकते हैं, साथ में अमाउंट्स जो है वो चेंज कर सकते हैं, तो उससे क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस और ज़्यादा अच्छे से होती जाएगी। फिर आपको इसमें कभी भी इस न्यूमेरिकल में कभी भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी, कभी ये सम आपका गलत नहीं होने वाला, ये कंसेप्ट आपके यूँ टिप्स पर हो जाएगा। ठीक है, तो अलग अलग एग्जाम्पल्स को लेकर इन एग्जाम्पल्स को करते जाइए। अब हम देखते हैं अपनी नेक्स्ट एग्जाम्पल, करते हैं अपनी फोर्थ एग्जाम्पल।
At par for cash. देखिए पहले हमने फिक्स्ड एसेट सेल किए थे, अब हम गुड्स सेल कर रहे हैं। गुड्स यानी कि हमारा स्टॉक, वो चीज़ें जिसमें हम Business करते हैं, चाहे वो क्लोथ्स हों या फिर कोई सर्विसेज हों, हम सर्विसेज देने का Business करते हों, सर्विसेज दे रहे हों, या गुड्स क्लोथ्स हैं या फूड आइटम्स का Business आप करते हो, जिस भी चीज़ का आप Business करते हो, तो उन गुड्स को आप सेल कर रहे हैं, Business जो है वो सेल कर रहा है फॉर कैश, यानी कि उसके बदले कैश आ रहा है, बट एट पार। और एट पार का Meaning आपको पता चल चुका है ऊपर के एग्जाम्पल में, एट पार मतलब no profit no loss. Clear. तो अब हम एग्जाम्पल देखते हैं। चलो पहले इस एग्जाम्पल में आप यही बताओ कि इसमें दो कौन सी दो चीज़ें इन्वॉल्व हैं, sale of goods of goods at par for cash. देखिए बताइए कौन सी दो चीज़ें इन्वॉल्व हैं इसमें, एक बार दिमाग लगाकर देखिए इसमें कौन सी दो चीज़ें इन्वॉल्व हैं और वो कौन से एलिमेंट से रिलेट करती हैं। बिल्कुल इसमें गुड्स और कैश इन्वॉल्व है, गुड्स और कैश। गुड्स क्या है, यानी कि स्टॉक हमारा कौन सा एसेट है, करंट एसेट है, और कैश जो है वो भी एसेट है, करंट एसेट है, यानी कि सेम करंट एसेट जा रहा है, अब यहाँ पे ये वाला करंट एसेट आ रहा है, सेल कर देंगे तो Business से चला जाएगा ना वो चीज़। Mister A sells his goods worth rupees sixty thousand for rupees sixty thousand. तो मिस्टर ए था जिसने अपने Business के जो थ्री थाउजेंड रुपीज़ टोटल जो उसके पास गुड्स थी उसने सेल कर दी, कितने के कितने की सेल कर दी, सिक्सटी थाउजेंड के लिए सेल कर दी, यानी कि कोई प्रॉफिट नहीं हुआ, कोई लॉस नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। तो हम Accounting Equation लिखें, asset is equal to capital plus liability. Asset में कौन सी दो चीज़ें आ रही हैं, गुड्स यानी कि स्टॉक हमारा प्लस कैश, ठीक है, और कितने का, वही हमारी वन लाख रुपीज़ का स्टॉक, वन लाख रुपीज़ का कैश, वन लाख रुपीज़ की कैपिटल, वन लाख रुपीज़ की liability, two lakh assets, two lakh इधर का टोटल आपस में बैलेंस्ड है। अब इस ट्रांजैक्शन का इफेक्ट डालते हैं, क्या करना है हमें, ट्रांजैक्ट हमें क्या करना है, अपनी गुड्स को सेल करना है, यानी कि माइनस करना है, रिड्यूस करना है। तो यहाँ पर माइनस हो गई हमारी वन लाख से सिक्सटी थाउजेंड की गुड्स जो हैं वो माइनस हो गई, लेकिन इनके बदले, इनको सेल करने के बदले हमारे Business में क्या आया, कैश आया। तो कैश क्या हो गया हमारा, प्लस हो गया, कैश सिक्सटी थाउजेंड से इंक्रीज हो गया, स्टॉक डिक्रीज हो गया, कैश इंक्रीज हो गया। तो वन लाख से सिक्सटी थाउजेंड माइनस किया तो स्टॉक कितने का रह गया, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का, और कैश जो है उसमें सिक्सटी थाउजेंड प्लस हो गया तो वो कितने का हो गया, one lakh sixty thousand rupees, ठीक है। फोर्टी थाउजेंड का स्टॉक रह गया हमारे पास और वन लाख सिक्सटी थाउजेंड का कैश जो है वो हमारे Business में हो गया है। तो टोटल एसेट्स जो हैं वो कितने के हो गए हमारे, forty thousand plus one lakh sixty thousand, तो टोटल एसेट्स हुए टू लाख रुपीज़, जो कि फिर से बैलेंस्ड है हमारी इक्वेशन इधर से one lakh plus one lakh that is two lakh. Clear. पहले भी two lakh is equal to two lakh था, अभी भी two lakh is equal to two lakh है, बस इनकी कॉम्पोजिशन में डिफरेंस आ गया है। पहले कॉम्पोजिशन स्टॉक प्लस कैश की कितनी थी, वन लाख प्लस वन लाख की, अभी स्टॉक प्लस कैश की कॉम्पोजिशन क्या है, forty thousand plus one lakh sixty thousand. तो ये कॉम्पोजिशन में फ़र्क है, एसेट के बदले एसेट गया, स्टॉक कम हो गया, कैश इंक्रीज हो गया, ठीक है, दोनों नॉन करंट एसेट्स हैं।
तो कॉम्पोजिशन में डिफरेंस आया, लेकिन ओवरऑल एसेट्स उतने की ही हैं, क्योंकि ये वो ट्रांजेक्शन है सिर्फ एक एलिमेंट को इफेक्ट करते हैं। जब एक एलिमेंट को इफेक्ट करते हैं तो सेम अमाउंट से जब हम उस चीज़ को डालते हैं, क्योंकि इक्वेशन तो बैलेंस करनी है, तो ओवरऑल वो एलिमेंट जो है टोटल में उतना ही रहता है, उसमें कोई इंक्रीज डिक्रीज नहीं होता, लेकिन उसके कॉम्पोजिशन में फ़र्क आ जाता है। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पे भी हुई। तो ये हमारी थी फोर्थ एग्जाम्पल। तो मैंने जैसे बोला कि आप और और एग्जाम्पल्स बनाकर इसमें से अपनी नई नई एग्जाम्पल बनाकर अपनी प्रैक्टिस करते रहो, उससे क्या होगा कि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपकी ये चीज़ें टिप्स पर हो जाएंगी कि कैसे इसका इफेक्ट डालना है आपको। आपको ये सब चीज़ें फिर करने की, लिखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप ये चीज़, ये लाइन पढ़ोगे ना, आपको पता चल जाएगा कि इसका सारा ट्रीटमेंट कैसे होगा, क्या दो एलिमेंट इन्वॉल्व हैं, कौन सा एलिमेंट उसमें इफेक्ट होने वाला है, कौन कौन से एलिमेंट इफेक्ट होके उसका क्या इफेक्ट निकलने निकल के आने वाला है। तो वो चीज़ें आपकी टिप्स पर हो जाएंगी, बस आप प्रैक्टिस करते रहो। It all depends on your practice. So हमने फोर एग्जाम्पल्स हमने देख ली हैं, वो ट्रांजेक्शन जो सिर्फ एसेट्स को इफेक्ट करती हूँ। हम आने वाले अपनी अलग जो और वीडियोस हम लेकर आने वाले हैं उसमें और ज़्यादा एग्जांपल्स लेकर आने वाले हैं, वही जो सिर्फ एसेट्स को इफेक्ट करती हैं, क्योंकि बहुत सारी ट्रांजेक्शन्स हैं Business में जो सिर्फ एसेट एलिमेंट को इफेक्ट करती हैं। तो हम वो सभी ट्रांजेक्शन्स को देखेंगे, एक एक ट्रांजेक्शन के एग्जाम्पल को देखेंगे कि कैसे वो एसेट एलिमेंट को इफेक्ट करती है। तब तक के लिए आपके लिए प्रैक्टिस के लिए मैंने ये एग्जांपल्स आपको करवा दी हैं। आप ये एग्जांपल भी अपनी नोटबुक पर नोट करें और साथ में और एग्जांपल्स बनाकर भी आप अपनी प्रैक्टिस करते रहें। तब तक के लिए thank you and please subscribe my channel and press the bell icon button for more videos.